नमस्कार दोस्तों, आज हम एक ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक में बात करेंगे जिसका हम डे टू डे में यूज करते हैं। हम कोई भी अपना डॉक्यूमेंट वेरीफाई करना हो या कि कोई पेमेंट की प्रोसेस करना हो, अलग-अलग तरीकों से जहां हमें सेल्फ को एक वेरिफिकेशन करना होता है, तो उसके लिए हमारे मोबाइल फ़ोन में आता है ओटीपी, जिसका फुल फॉर्म होता है वन टाइम पासवर्ड, यानी ऐसा चार या कि छः अंक का डिजिट्स कुछ हमारे मैसेज में आते हैं, हमारे सिम कार्ड में आते हैं, जिसको हम वहाँ पे इनपुट करते हैं किसी ऑनलाइन एप्लीकेशन में या कि किसी ऑनलाइन वेबसाइट में या कि बैंकिंग के किसी एप्लीकेशन में या कि बेसिक जो डिजिटल कैश ट्रांजैक्शन की एप्लीकेशंस होती है, गूगल पे हो गया, फ़ोन पे हो गया, पेटीएम हो गया, अलग-अलग कंपनियां भारत में ऑपरेट कर रही हैं। अब आज हम बात करेंगे ओटीपी के ऊपर, यानी वन टाइम पासवर्ड के ऊपर। जो आरबीआई है और उसके वर्तमान हेड शक्तिकांत दास जी का कहना है, जो ये वन टाइम पासवर्ड है ये भी डिजिटल फ्रॉड है, उसका उसका शिकार बनता जा रहा है। कई बार ऐसा देखने में आता है कि ये इसकी जो ऑथेंटिकेशन होती है तो सिम कार्ड में जो मैसेज आता है उसकी वजह से होता है। और बहुत सारे ऐसे फ्रॉड रजिस्टर्ड किए गए हैं कि जो आपका सिम कार्ड है, जो आपका मोबाइल नंबर है, उसका एक डुप्लीकेट सिम कार्ड इशू करवा लिया जाता है, जिससे क्या होता है कि जो मैसेज है वो उसमें भी चला जाता है। ऐसे बहुत सारे केस रजिस्टर हो रहे हैं देश में, जिससे जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के जो केसेस है, जिसमें जो स्कैम है, जो इसमें होने वाला स्कैम है, ये बढ़ते जा रहे हैं। शक्तिकांत दास जी का कहना है कि ये एक बेहतरीन तरीका था, इसमें बहुत सारे लोग इस यूजुअल हो गए हैं, मतलब इसको उपयोग करना बिल्कुल आसान हो गया है, पर ये फुल प्रूफ नहीं है। हमें यदि इसको फुल प्रूफ करना है तो हमें इसके दूसरे भी अल्टरनेटिव खोजने होंगे और दूसरे अल्टरनेटिव के विषय में आरबीआई सीरियसली कार्य करने जा रहा है कि अब विचार कर रहा है कि दूसरे अल्टरनेटिव क्या-क्या हम ओटीपी के यानी वन टाइम पासवर्ड के हो सकते हैं। ओटीपी जैसे सिस्टम को किस प्रकार की टेक्नोलॉजी रिप्लेस कर सकती है, तो जितना इसका सिंपल अल्टरनेटिव है बायोमेट्रिक फिंगर्स। बायोमेट्रिक फिंगर्स इतना आसानी से कोई नहीं ले सकता और उसमें बंदा कॉन्शियस होगा, किसी भी सामान्य व्यक्ति को आसानी से पता है कि फिंगर लगाने से हमारी जानकारी, इतनी तो अवेयरनेस आधुनिक भारत में सभी लोगों को हो ही गई है कि जो आपका बायोमेट्रिक फिंगर है इससे आपका आधार कनेक्टेड है और आधार से आपके बहुत सारे बैंक अकाउंट कनेक्टेड है, तो इसलिए आपको हर कहीं जो अपना थंब इंप्रेशन है कहीं डिजिटली नहीं दे देना है। एक तो इंटरेस्टिंग ये है, एक ये अल्टरनेटिव हो सकता है। दूसरा अल्टरनेटिव ये भी हो सकता है कि गवर्नमेंट या कि आरबीआई कोई स्पेशल ऐप भी लॉन्च कर सकती है जिसमें किसी भी प्रकार के सभी बैंक कनेक्ट हो गए और उसमें किसी प्रकार के कोड आएंगे, उसको इनपुट करने के बाद डिजिटल जो ट्रांजैक्शन है वो सक्सेसफुल होगी। तो एक ये भी हो सकता है, या कि बैंक बेस्ड एप्लीकेशन में कुछ ऐसे सिस्टम अल्टरनेटिव्स लाए जा सकते हैं जिससे जिससे कहीं ना कहीं जो सिक्योरिटी है इसको ज़्यादा मजबूत किया जा सके।
जिससे जो डिजिटल ट्रांजैक्शंस के से रिलेटेड फ्रॉड होते हैं, जिसमें आम व्यक्ति और कभी-कभी तो कम जागरूक लोग इसके आसान से शिकार बन जाते हैं। कोई भी किसी प्रकार का झांसा देता है कि आपका लॉटरी लग गया, आपका ये हो गया, आपका वो हो गया है, आपको यहाँ से पैसा आ रहा है, आपको वहाँ से पैसा आ रहा है, किसी गवर्नमेंट की स्कीम बताई गई, किसी प्रधानमंत्री की ये योजना में आपको इतना लाभ मिला है, इसके लिए अलग-अलग तरीके से जो आपका वन टाइम पासवर्ड लिया जा रहा है, इसको आरबीआई चाहता है कि इसको और ज़्यादा सिक्योर करके जो आम जनता का पैसा है, जो सामान्य जन का पैसा है, उसको और भी ज़्यादा सुरक्षित किया जा सके। इसके और भी फ्यूचर में क्या अल्टरनेटिव हो सकते हैं, कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं। मल्टीपल लोगों के जो आइडियाज है एक साथ शेयर होंगे, बहुत कुछ एक दूसरे को सीखने और जानने को मिलेगा। वैसे ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मिलते हैं ऐसे ही बेहतरीन फैंटास्टिक वीडियो के साथ, तब तक thank you so much for watching this video. और लास्ट में एक इम्पोर्टेंट बात देखिए, अभी ये फाइनलाइज नहीं हुआ कि किस प्रकार के अल्टरनेटिव आएंगे। जैसे ही किसी भी प्रकार का अनाउंसमेंट आरबीआई के द्वारा होता है, उसको हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे, किस प्रकार की टेक्नोलॉजी है, किस प्रकार से इसको उपयोग करना है। बहरहाल अभी अपने पास इतनी ही जानकारी है, तो इसको हम आए, हम एक दूसरे के साथ जान लेते हैं, समझ लेते हैं। ऐसी फैंटास्टिक वीडियो के साथ मिलते हैं जल्दी जल्दी। तब तक thank you so much for watching this video. यदि ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe this channel. Thank you so much for watching this video. Thank you.